हे दोस्तों, welcome to our channel Stock Market India. आप अगर चैनल में नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर द जेन्युइन इन्फॉर्मेशन, और आपका कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों आज इलेवेंथ ऑफ फरवरी 2021 और आज की डेट पे आईटी सेक्टर का एक पेनी शेयर्स जिसका भाव है मात्र नब्बे रुपये यानी सौ रुपये से भी नीचे, ये कंपनी का आज क्वार्टरली रिजल्ट आउट हुआ है। रिजल्ट तो बहुत ही शानदार आया है, बट उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट यह है कि दोस्तों कंपनी ने वन इस टू वन रेशियो पे यहाँ पे बोनस बोनस दिया है अपने शेयर होल्डर को। ये सबसे ज़्यादा अहम एंड इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम चलिए देख लेते हैं कि ये कौन सा कंपनी है आईटी सेक्टर का जिसका भाव मात्र नब्बे रुपये और उसके साथ साथ में वन इस टू वन रेशियो में बोनस दिया है। और उसके साथ दोस्तों ये कंपनी का थोड़ा सा हम डिटेल्स भी देख लेंगे कि क्या आपको इसमें निवेश करना चाहिए या नहीं। तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप किए पूरा अंत तक देखना ताकि आपको अच्छे से समझ आए। तो दोस्तों अगर आपके पास TRADING करने के लिए DEMAT ACCOUNT नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में DEMAT ACCOUNT open कर सकते हैं, जहां पे आपका Brokerage फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका DEMAT ACCOUNT बन जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं ये कंपनी का ऑफिशियल बोनस की नोटिस के ऊपर आ चुका हूँ। उसके बाद हम क्वार्टर थ्री का नंबर देखेंगे और लास्ट में जाके हम थोड़ा सा एनालाइज करेंगे कि क्या आपको इस कंपनी में निवेश करना चाहिए या नहीं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं थोड़ा पेज को यहाँ पे एडजस्ट कर लेता हूँ, आप सही है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कंपनी की ऑफिशियल नोटिस में क्लियर कट लिखा हुआ है कि issue of one bonus share for every one equity share held by the equity share holder of the company as on record date. इसका मतलब यह है कि दोस्तों आपके पास ये कंपनी का एक शेयर है तो उसके बदले आपको एक शेयर मिलेगा, यानी आपके पास अगर पाँच शेयर है तो बोनस एग्जीक्यूशन के बाद आपके पास टोटल दस शेयर हो जाएगा, यानी वन इज टू वन रेशियो पे कंपनी ने यहाँ पे बोनस अनाउंस किया है। अगर मैं बात करूँ रिकॉर्ड डेट का दोस्तों, यहाँ पे रिकॉर्ड डेट के ऊपर कुछ भी नहीं दिया, बट विद इन डेढ़ से दो महीने के अंदर ही ये बोनस का पूरा मतलब ख़त्म हो जाएगा एक्शन, यानी बोनस एक क्रेडिट हो जाएगा शेयर होल्डर के पास। वही ऐसा ही नोटिस में लिखा हुआ है, मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले दोस्तों कंपनी का नाम आपको दिखा देता हूँ। कंपनी का नाम है इन्फीबीम एवेन्यू लिमिटेड। यहाँ पे आप देख सकते हो कंपनी का नाम, एक आईटी सेक्टर का कंपनी। अभी चलिए वो नोटिस के ऊपर मैं आपको लेके चलता हूँ जो कि बोनस के ऊपर लिखा हुआ है। यहाँ पे आप देखिए, estimate date by which such bonus share would be credited and dispatch, यानी कब शेयर होल्डर के पास bonus share credit and dispatch होगा। Within two months from the date of board meeting, यानी आज से लगभग दो महीने के अंदर दोस्तों अपने अब शेयर होल्डर के पास, ये कंपनी के शेयर होल्डर के पास बोनस एग्जीक्यूट हो जाएगा। ठीक है, अब चलिए दोस्तों हम ये कंपनी का थोड़ा सा हम क्वार्टर थ्री का नंबर्स भी देखेंगे, कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट के ऊपर आपको लेके चलता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे बता के रखना चाहता हूँ कि यहाँ पे जितने भी नंबर्स है सारे इन मिलियंस पे लिखा हुआ है और मैं आपको करोड़ पे कन्वर्ट करके प्रेजेंट करूँगा। तो दोस्तों यहाँ पे बहुत ही छोटा-छोटा लेटर्स है, तो आप बहुत ही ध्यान से देखना दोस्तों। मैं जितना जूम कर, कर सकता हूँ मैं कर चुका हूँ।
और थोड़ा सा एडजस्ट यहाँ पे कर लेता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे ये करेंट क्वार्टर यानी दिसंबर 2020 का रिजल्ट, यह है लास्ट क्वार्टर 2020 की सितंबर क्वार्टर का रिजल्ट और यह है दिसंबर 2019 का रिजल्ट। यहाँ पे हम ये तीनों क्वार्टर को एक साथ कंपेयर करने वाले हैं। अगर मैं बात करूँ टोटल इनकम का, जो कि इस क्वार्टर में कंपनी का टोटल इनकम हुआ है दो सौ उनतीस करोड़ रुपए का। छोटा कंपनी है तो टोटल कम, टोटल इनकम भी थोड़ा कम होता है। और लास्ट क्वार्टर यानी सितंबर 2020 में कंपनी का टोटल इनकम हुआ था एक सौ इक्यावन करोड़ रुपए। तो यहाँ पे आप देखिए कितना शानदार जंप आया है टोटल इनकम के अंदर। और लास्ट ईयर 2019 की दिसंबर क्वार्टर में कंपनी का टोटल इनकम हुआ था एक सौ सत्तावन करोड़ रुपए। तो यहाँ पे टोटल इनकम के अंदर दोस्तों year on year and quarter on quarter दोनों सेगमेंट पे यहाँ पे जंप आया है। अगर बात करूँ टोटल एक्सपेंसेस का, यानी कंपनी का खर्चा कितना हुआ, जो कि इस क्वार्टर में कंपनी का टोटल एक्सपेंसेस का नंबर आया है 205 करोड़ रुपए। लास्ट क्वार्टर सितंबर 2020 में कंपनी का टोटल एक्सपेंसेस हुआ था एक सौ उनचालीस करोड़ रुपए, यानी यहाँ पे टोटल इनकम बढ़ने के साथ साथ कंपनी का टोटल एक्सपेंसेस भी बढ़ चुका है। उसके बाद दोस्तों लास्ट ईयर 2019 की दिसंबर क्वार्टर में कंपनी का टोटल एक्सपेंसेस हुआ था 140 करोड़ रुपए, यानी यहाँ पे year on year and quarter on quarter दोनों सेगमेंट पे ही टोटल इनकम बढ़ने के साथ साथ कंपनी का टोटल एक्सपेंसेस भी बढ़ गया है। अब चलिए मैं आपको लेकर चलता हूँ नेट प्रॉफिट कितना कमाया। यहाँ पे ये 11 नंबर लाइन देखना दोस्तों, बहुत ही छोटा लेटर है तो ध्यान से देखना, जो कि इस क्वार्टर का कंपनी ने total income, total net profit कमाया है 12 करोड़ छिहत्तर लाख। यहाँ पे आप नोटिस करना पूरा का पूरा नंबर मिलियंस पे है, मैं आपको करोड़ पे कन्वर्ट करके बोल रहा हूँ। 12 करोड़ छिहत्तर लाख का नेट प्रॉफिट कमाया है दिसंबर 2020 क्वार्टर में, जो कि लास्ट क्वार्टर सितंबर 2020 में था 11 करोड़ उनसत्तर लाख। तो यहाँ पे आप देखिए कि कितना शानदार जंप आया है नेट प्रॉफिट के अंदर। और ईयर ऑन ईयर पे थोड़ा गिरावट भी आया है, जो कि लास्ट ईयर 2019 दिसंबर क्वार्टर में कंपनी का टोटल नेट प्रॉफिट आया था 22 करोड़ तिरानबे लाख। तो यहाँ पे ईयर ऑन ईयर पे थोड़ा सा गिरावट भी आया है, बट डजेंट मैटर, कंपनी ने यहाँ पे bonus share मतलब डिक्लेयर कर दिया, अनाउंस किया, तो कंपनी का भी शेयर प्राइस आज की डेट में लगभग 10% अपर सर्किट पे चला गया था, ठीक है। और अगर मैं बात करूँ ईपीएस का, यानी basic and diluted earning per share का, जो कि इस क्वार्टर में है 0.19 का, लास्ट क्वार्टर में था 0.18 का, एंड लास्ट ईयर 2019 दिसंबर क्वार्टर में था 0.35 का, यानी क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे थोड़ा सा जंप आया है, बट ईयर ऑन ईयर पे गिरावट आया है। रिजल्ट मेरे ख्याल से उतना ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं आया, बट जो कि अट्रैक्टिव चीज़ है वो है bonus share. और दोस्तों आपको एक चीज़ बता के रखना चाहूँगा कि आप गलती से भी ये कंपनी में bonus share के लिए बिल्कुल भी निवेश मत करना। अगर आपको आपका टारगेट लॉन्ग टर्म का है, लॉन्ग टर्म का टारगेट है, तभी आप निवेश कीजिए, वरना आप गलती से भी सिर्फ बोनस पाने के लिए इसमें निवेश मत करना, ठीक है। क्योंकि ये bonus share उन्हीं शेयर होल्डर को ज़्यादा फ़ायदा होगा जिन्होंने ये कंपनी में बहुत ज़्यादा ग्राउंड लेवल पे निवेश किया। मैं आपको दिखाना चाहूँगा कंपनी का एक साल का चार्ट पैटर्न आपको पॉजिटिव नज़र आएगा, क्योंकि लॉकडाउन के समय कंपनी का शेयर देखिए छब्बीस सत्ताईस रुपये में। आप अगर इसी प्राइस में निवेश किया होगा, तीस पैंतीस रुपये के आसपास भी आपने किया हो तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा ये बोनस से। बट आप अगर अभी आप निवेश करते हो, ठीक है, तो आपको उतना ज़्यादा फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि बोनस एग्जीक्यूशन के बाद शेयर प्राइस गिर, गिर मतलब गिरने का चांस बहुत ज़्यादा है। अगर मैं मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी ज़्यादा पुराना नहीं है, 2016 में लिस्टेड कंपनी है, चौवालीस रुपये में, उसके बाद से कंपनी का शेयर प्राइस लगातार बढ़ रहा था, दो सौ रुपये तक गया था। ये स्टॉक स्प्लिट का पहले का चार्ट पैटर्न है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे एडजस्टेड नहीं हुआ, तो जब 228 से शेयर प्राइस यहाँ पे सैंतीस रुपये पे आ गया था। एक्चुअली ये जो शेयर है, ये शेयर का जो फेस वैल्यू है ये एक रुपये फेस वैल्यू वाला स्टॉक है, ठीक है। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कंपनी लॉन्ग टर्म के लिए सही है, बहुत सही कंपनी है, आईटी सेक्टर कंपनी है जहाँ पे बहुत ज़्यादा ग्रोथ है। बट कंपनी का अगर मैं पी रेशियो देखूँ दोस्तों, पी रेशियो थोड़ा सा एक्सपेंसिव भी मुझे नज़र आ रहा है, 191 का इसका पी रेशियो है। आज की डेट में अगर बात किया जाए 10% की तेज़ी, आज शेयर प्राइस ओपन हुआ था चौरासी रुपये पे, हाई टच किया चौरानबे रुपये पे और लो टच किया तिरासी रुपये पे, यानी जहाँ पे ओपन हुआ था वहीं पे ही लो टच किया। अगर आज की डेट में बात करूँ, बहुत ही ज़्यादा वॉल्यूम देखने को मिला, जनरली ये कंपनी में इतना ज़्यादा वॉल्यूम नहीं देखा जाता है। टोटल उनब्बे लाख चौहत्तर हज़ार क्वान्टिटी का शेयर यहाँ पे ट्रेडिंग हुआ है, उनमें डिलीवरी हुआ है टोटल छब्बीस लाख पचहत्तर हज़ार क्वांटिटी का share, deliverable percentage twenty nine point eight one percent, यानी बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे डिलीवरी आज देखने को मिला है दूसरे दिन के कंपेयर टू। यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी ने यहाँ पे आज फाइनेंशियल रिजल्ट प्रेजेंट किया, bonus share दिया। कंपनी का अगर पास्ट परफॉर्मेंस अगर देखूँ तो कंपनी ने डिविडेंड उतना ज़्यादा नहीं देता, क्योंकि देखिए छोटा शेयर है, छो, प्राइस छोटा है तो दस पैसा दस पैसा का ही यहाँ पे डिविडेंड प्रोवाइड करता है। तो अगर मैं शेयर होल्डिंग पैटर्न आपको दिखाना चाहूँगा, देख सकते हैं इसके जो मेन प्रमोटर के पास इसका मेजोरिटी ऑफ शेयर नहीं है, इसके पब्लिक के पास ज़्यादातर इसका शेयर है। अगर मैं नीचे आपको दिखाना चाहूँगा कि इसका जो मेन यहाँ पे आप देखिए गिरवी रखा हुआ है शेयर भी है ऑलमोस्ट, देखिए सात साढ़े सात परसेंट के ऊपर यहाँ पे गिरवी रखा है। यहाँ पे आप देखिए लगभग ढाई परसेंट के आसपास गिरवी रखा है प्रोमोटर को छोड़ के। तो कंपनी, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि आपको अगर लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करना है तभी आप इसमें स्मॉल क्वांटिटी उठा सकते हो, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा हाईली रिस्की स्टॉक है। और बाकी आपकी मर्जी है दोस्तों, क्योंकि पैसा आप किया तो फाइनल डिसीजन आपको ही लेना पड़ेगा। तो दोस्तों वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड वीडियो को एक लाइक करके एनकरेज करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।